आर्थिक आदार पर आरक्षिन के मुद्दे पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी कोर्ट सम्विधाने के बदलावों को मिली चिनोती पर मुखिन आधीश रंजन गोगोई और संजीव खन्ना की पीठ सुनवाई करेगी इसी मामले को लेकर मद्रास हाई कोर्ट में पहले से याचिका दाखिल की गई थी सामान वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए 10 फीसिदी आरक्षन के खिलाब सुप्रिम कोट में एक याचिका कारोबारी तहसीन पूनावाला की ओर से दाखिल की गई थी इस याचिका में कहा गया था कि इस पैसले से इंदरा साहनी मामले में सुप्रिम कोट की सम्मिधान पीट को 50 फीसिदी की अधिक्तम आरक्षन की सीमा का उलंगहन होता है देश के पूर्व प्रधान मंत्री पीवी नर्सिमाराओं भी आर्थिक आधार पर आरक्षन देने की कोशिश कर रहे थे उन्होंने अपने कारेकाल में मंडलायों की रिपोर्ट के सवर्णों को 10 फीसिदी आरक्षन का एलान किया था लेकिन सुप्रीम कोड की समिधानिक पीठ ने इसे खालिश कर दिया था बता दें कि मोदी सरकार ने संसद में समिधान के 124 संशोधन करके सवर्णों के लिए आरक्षन की विवस्था की है इसके तहट सामान वर्ग के गरीबों के लिए 10 प्रतिशत आरक्षन की विवस्था है